नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. आज फिर मैं आपके लिए एक और नए विषय पर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आपका अपना शोरूम है और आपके शोरूम में काम अच्छा नहीं चल रहा। मार्केट में शोरूम तो बहुत सारे खुलते हैं, हर रोज़ कोई ना कोई शोरूम बंद हो जाता है। बंद होने के पीछे का कारण जो है वो कारण ये है कि उनकी वर्किंग अच्छी नहीं चलती, चाहे उन्होंने शोरूम अपना किराए पे लिया हुआ है या उनका अपना है। जब काम अच्छा नहीं होगा, शोरूम के खर्चे भी नहीं निकलेंगे, तो एक स्टेज ऐसी आ जाती है कि शोरूम को बंद करना पड़ता है। यदि आपने भी अपना शोरूम खोला हुआ है और आपका शोरूम अच्छा नहीं चल रहा है और आपके पास और कोई दूसरा साधन भी नहीं है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। उसको रिपीट करके भी देखेंगे तो आपको उसमें भी बहुत सारी बातें, जानकारी आपको मिल जाएगी। कई बार क्या होता है कि जब वीडियो देखते हैं तो उसमें कुछ पॉइंट मिस हो जाते हैं, तो इसलिए वीडियो को आप रिपीट कर कर भी देखेंगे तो आपको बहुत सारी बातें समझ आएगी कि आपके शोरूम के अंदर कहाँ पर क्या कमी है जिसकी वजह से आपका शोरूम अच्छा नहीं चल रहा। आपका शोरूम ईस्ट फेसिंग यानी पूर्वमुखी है। आपने अपना शोरूम खोले हुए बहुत लंबा समय हो गया है। पहले जब आपने शोरूम खोला था तब आपका शोरूम बहुत बढ़िया चल रहा था। समय के अनुसार रोड बार-बार बनती चली गई और जैसे ही रोड ऊंची होती गई आपका शोरूम नीचे डाउन में जाता चला गया, यानी रोड के लेवल से आपका शोरूम नीचा हो गया। जब से रोड ऊंची हुई और आपका शोरूम रोड के लेवल से नीचे हुआ, तब से आपका काम धीरे-धीरे करके स्लो होता चला गया। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने शोरूम का फ्लोर लेवल रोड के फ्लोर लेवल से हम ऊंचा जरूर करें। जब फ्लोर लेवल ऊंचा करें तो उसमें ध्यान रखें कि फर्श की ढलान south west कॉर्नर से north east यानी ईशान कोने की ओर होनी चाहिए। कई बार ऐसा भी देखने में आता है कि शोरूम बहुत बढ़िया चल रहा है, शोरूम में जगह बनाने के लिए पीछे का एरिया फ्लोर का लेवल नीचा कर दिया जाता है, या नया शोरूम तैयार करते हैं तो उसमें स्पेस बनाने के लिए बैक साइड में फ्लोर का लेवल नीचे कर दिया जाता है, क्योंकि अपना जो शोरूम है वो ईस्ट फेसिंग है और west में बैक साइड में बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट का एरिया फ्लोर लेवल में डाउन कर दिया जाता है।
यदि आपने भी ऐसा किया है तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ भी वर्किंग धीरे धीरे करके स्लो होती चली जाएगी। यदि आपके यहाँ ऐसा हो रहा है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि अपने जो बैक साइड का एरिया डाउन किया हुआ है, west का एरिया, पश्चिम दिशा का एरिया जो डाउन किया हुआ है, उसको आप ऊंचा करें। किसके बराबर करें? जो आपका शोरूम का फर्श है उसके बराबर करें और फर्श की ढलान south west से north east की ओर ज़रूर करें। और अच्छा फ़ायदा चाहिए तो आप पीछे वाले फर्श के लेवल को कम से कम दो से तीन इंच उसको ऊंचा करेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ सेल कई गुना प्लस होती चली जाएगी। आपके यहाँ फ्रंट के भाग में ग्रे कलर है तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ सेल अच्छी नहीं हो सकती। ग्रे कलर किसी भी रूप में हो सकता है। आपने फुटमेट ग्रे कलर का डाला हुआ है या शटर के ऊपर पेंट ग्रे कलर का किया हुआ है या आपका अपना जो बोर्ड है उसके ऊपर आपने ग्रे कलर का ग्रे कलर की फ्लेक्स लगाई हुई है या आपका बोर्ड ग्रे कलर का है तो आपकी वर्किंग स्लो ज़रूर होगी। जो वर्किंग आपके यहाँ आनी चाहिए वो वर्किंग आपके यहाँ नहीं आ रही। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने फ्रंट के भाग से ग्रे कलर ज़रूर हटाएं। आपका अपना शोरूम है और आपके शोरूम के north east जोन में ईशान कोने में ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो भी आपके यहाँ काम अच्छा नहीं चलेगा। आप चाहे कितनी ही कोशिश क्यों ना कर लें, बार बार आपको नुकसान मिल जाता है। कुछ समय आपका काम अच्छा चलता है, फिर वापस उस स्टेज पर आकर खड़े हो जाते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि north east के भाग में आपके यहाँ ट्रांसफार्मर है। वैसे ऐसा नहीं होता कि हर दुकान के आगे ट्रांसफार्मर होता है, लेकिन मार्केट के अंदर कोई ना कोई दुकान ऐसी ज़रूर आ जाती है जिसके दुकान के आगे ट्रांसफार्मर आ जाता है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, यदि आपके यहाँ north east के भाग में ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो आप अपने ट्रांसफार्मर के चारों तरफ का एरिया नीट एंड क्लीन करें, साफ़ सुथरा करें। ऐसा करने से आपको रिलीफ ज़रूर मिल जाएगा। और जब भी आपको मौका मिले कोई दूसरी दुकान बदलने का तो आप दूसरी दुकान ज़रूर बदलें। आपका अपना शोरूम ईस्ट फेसिंग है, यानी पूर्वमुखी है, और आपके यहाँ north में आपकी बिल्डिंग से ऊंची बिल्डिंग बनी हुई है तो भी आपके यहाँ फाइनेंस से संबंधित दिक्कत बनी रहेगी। यदि आप अपनी नई दुकान परचेज करने जा रहे हैं और वो ईस्ट फेसिंग पूर्वमुखी है तो उसमें ध्यान रखें कि north में बनी हुई बिल्डिंग आपकी बिल्डिंग से ऊंची है तो ऐसी बिल्डिंग को ना खरीदें। यदि आप इसे खरीदते हैं तो अपनी बिल्डिंग को north की बिल्डिंग से ऊंचा ज़रूर बनाएं। ऐसा करने से आपकी वर्किंग प्लस हो जाएगी। आपने ऐसा भी देखा होगा कि आपका अपना जो शोरूम है वो बहुत बढ़िया चल रहा था, जब से साथ वाले ने, north वाले ने अपनी बिल्डिंग को तोड़ के बनाया, आपके पड़ोसी ने आपकी बिल्डिंग से अपनी बिल्डिंग को ऊंचा बनाया, और जब से पड़ोसी की बिल्डिंग आपकी बिल्डिंग से ऊंची हुई तब से आपका काम धीरे धीरे करके स्लो होता चला गया। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो मैं कहना चाहूँगा कि आप भी अपनी बिल्डिंग को north में बनी हुई बिल्डिंग के बराबर या उससे ऊंचा ज़रूर बनाएं।
ऐसा करने से आपकी वर्किंग दोबारा से सही हो जाएगी। इसमें आपने ध्यान रखना है, जो आपकी north में बनी हुई बिल्डिंग है उससे ऊंची आपने बिल्डिंग ज़रूर बनानी है। कई बार क्या होता है कि बिल्डिंग तो लेवल में एक होती है, लेकिन जो नीचे का फ्लोर लेवल होता है उसमें पड़ोसी ने, north वाले पड़ोसी ने अपनी दुकान का फ्लोर लेवल, फर्श का लेवल ऊंचा कर दिया है, तो भी आपके यहाँ वर्किंग में दिक्कत आ सकती है। ऐसा देखने में आता है जब भी पड़ोसी साथ लगता हुआ north वाला पड़ोसी फर्श के लेवल को ऊंचा कर लेता है तो अपनी दुकान पर, अपने शोरूम पर असर आना शुरू हो जाता है। किस तरह का असर आता है? हमारे अपने काम में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है, कस्टमर का फुटफॉल कम हो जाता है। इसी के साथ मैं आपको एक पॉइंट और बताना चाहूँगा, आपका अपना जो फ्रंट का भाग है यानी रोड का भाग है, यदि यहाँ का फर्श का लेवल ऊंचा नीचा है, अप एंड डाउन है, ऊबड़ खाबड़ है, तो आप अपने यहाँ के फ्लोर लेवल को यानी जो बाहर सड़क का लेवल है उसको भी स्मूथ करेंगे तो भी आपकी वर्किंग अच्छी होती चली जाएगी। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है, तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि bansal जी द्वारा दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ-साथ अपना अनुभव भी लिखा है और इस पुस्तक को प्रिंट कराकर उन्होंने समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ भी उठाया है। आप भी हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। मैंने अपने इस कॉन्सेप्ट को जो सीखा है अपने फादर के साथ रहकर प्रैक्टिकल सीखा है और हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो इसको पढ़कर सीखा है और मेरे को 24 साल vastu विजिट करते हुए हो गए हैं। जो मेरा अपना अनुभव है वो अनुभव मैं आपको वीडियो के माध्यम से हमेशा शेयर करता रहता हूँ। आप हमारे यहाँ से ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें साइट विजिट के लिए अपने यहाँ इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैंने जो ये वीडियो बनाई है हर व्यक्ति के लिए वीडियो बनाई है। कोई ना कोई व्यक्ति हर घर के अंदर ऐसा होता है जो दुकानदार होता है, उसकी अपनी दुकान होती है, शोरूम होता है, वो ज़रूरत से ज़्यादा परेशान है, उसको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप मेरी इस वीडियो को वहाँ तक, उस व्यक्ति तक ज़रूर पहुँचाएँ। हो सकता है मेरी यह वीडियो उस व्यक्ति के काम आ जाए। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे।
मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 325 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है, आप मेरी वो सभी वीडियो भी देख सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।